नमस्कार मित्रों, मैं ममता वाजपेयी भोपाल से। मेरे घर की बालकनी में आपका स्वागत है। जी हाँ, आज मैं छत पर नहीं हूँ, मैं अपने घर की बालकनी में हूँ जहाँ ये रखे हैं जेरेनियम के प्लांट्स। तो इन प्लांट्स को अगले साल के लिए कैसे सुरक्षित रखें और मैंने इनको सीजन भर कैसे पाला पोसा है, इनकी पूरी केयर, इनकी मिट्टी कैसी चाहिए और इनको सनलाइट क्या चाहिए, आज जेरेनियम के बारे में बात कर लेते हैं। ये एक सीड से उगने वाला सीजनल प्लांट है जिसे हम बाकी सीजनल पौधों के साथ ही उसी समय में बीज से उगाते हैं। हम नर्सरी से इसके पौधे भी ले आते हैं और ये पंद्रह से बीस रुपए में एक पौधा मिल जाता है। ये रेट सब जगह अलग-अलग हो सकते हैं। ये देखिए, इसका स्पेंट फ्लावर है, इसे मैं निकाल रही हूँ और ये नियम हर सीजनल पर लागू होता है। अगर आपको बीज चाहिए तो आप रख सकते हैं और बीज नहीं चाहिए तो आप इसको अगर ऐसे कट कर देंगे तो जो दूसरा फूल बचा है वो, वो ज़्यादा दिन ज़्यादा हेल्दी चलेगा और नई फ्लावरिंग भी, नई कलियां भी निकलेंगी। तो इसकी मिट्टी की बात करें तो सीजनल फ्लावर्स को तो अच्छी हेल्दी मिट्टी चाहिए होती है। तो आपके पास जो भी खाद है, जब आप मिट्टी बना रहे हैं तो थर्टी परसेंट तो कम से कम खाद डालें, मिट्टी भुरभुरी हो। और चूँकि थोड़े समय का पौधा होता है तो जल्दी ग्रोथ चाहिए, जल्दी खिलेगा और जल्दी समाप्त हो जाते हैं पौधे। जेरेनियम तो फिर भी कुछ हद तक हम बचा सकते हैं, लेकिन बाकी सीजनल तो ख़त्म हो जाते हैं। सो इनको नाइट्रोजन रिच मिट्टी बहुत पसंद है और नाइट्रोजन गोबर की खाद में अच्छा होता है, तो यदि आपको गोबर की खाद मिल जाती है तो बहुत ही बढ़िया है। ये जो भी पत्ते होते हैं इनके सूखे पत्ते निकालते रहना चाहिए और इनकी जो मेन ब्रांचेस के आसपास बहुत ऊपर मिट्टी नहीं चढ़ाना चाहिए, नहीं तो कई बार तने में फंगस लग जाता है। पौधे की गुड़ाई तो करते ही रहना है, डेड हेडिंग करना है और सर्दी भर तो इसे खुली धूप में रखना है। बीच बीच में गमले को भी टर्न कर देना है ताकि चारों दिशा में धूप लगे। ये और सीजनल प्लांट से थोड़ा लेट खिलते हैं। आप देखिए, जब बाकी मेरे सीजनल प्लांट खत्म हो गए तो ये अभी चल रहे हैं। तो ये भी अच्छा है ना कि आप दूसरे पौधे लगा रहे हैं, उनके साथ जेरेनियम लगाएंगे तो आपके बगीचे में आखिरी तक हरा भरा रंग रहेगा। ये इस बात पर भी निर्भर करता है कि आप किस प्रदेश में रहते हैं। सीजनल प्लांट थोड़े ठंडे प्रदेश में, दक्षिण भारत में, पहाड़ी एरिया में बहुत ही शानदार चलते हैं, बहुत अच्छे चलते हैं। और ये जेरेनियम जो है ना, अगर आप ठंडे प्रदेश में रहते हैं तो आपके यहाँ अगली साल के लिए बहुत अच्छा सुरक्षित रहेगा। लेकिन इसको भी हम क्रिसेंथेमम की तरह अगले साल इसमें से फिर कटिंग्स लेके इसको लगाते हैं।
और ये पौधा हम अपने जो गार्डन का जो वैसा पोर्शन होता है ना, जहाँ पुरानी चीज़ें रखते हैं, वहाँ रख देते हैं, थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहते हैं, लेकिन वहाँ पार्शियल शेड आना चाहिए। ऐसा नहीं कि छाया में कहीं बहुत ऐसे दबा के रख दिया, लेकिन जैसे आपके अगर गार्डन है और किसी बड़े पेड़ के नीचे किनारे रख देंगे तो बहुत अच्छा है। छत पर रख रहे हैं तब थोड़ी सी दिक्कत आती है। छत का ऐसा कोना जहाँ डायरेक्ट सनलाइट नहीं आती, आप इसे वहाँ रख सकते हैं। और बहुत सारे पौधों के बीच में रखेंगे क्योंकि इसको ह्यूमिडिटी बहुत पसंद है। कुछ वाटर बॉडी भी आप एक हाथ रख सकते हैं। गर्मी में आपको झुंड बना के पौधों के बीच में एक किसी बर्तन में, मिट्टी के सकोरे में उसमें पानी रखना चाहिए। चिड़िया भी आएंगी और वो पानी इवॉपरेट होगा तो हाँ, पौधों को थोड़ी सी ह्यूमिडिटी मिलेगी। सारे पौधे जब ब्रीथ करते हैं तो फोटोसिंथेसिस के थ्रू उनको आपस में थोड़ा वातावरण में नमी हो जाती है और वो पौधों के लिए मन माफिक मौसम हो जाता है। और अगर ये मर ही गया, नहीं बचा पाए, आपके यहाँ अगर राजस्थान जैसी जगह है या आपके यहाँ चालीस पार टेम्परेचर जाता है, तो इसमें से आप बीज बना सकते हैं। इसका बीज बिल्कुल सौंफ के दाने की तरह, आप कंफ्यूज हो जाएंगे, रंग में थोड़ा अंतर होता है, बिल्कुल जीरा, जिरेनियम शायद इसीलिए कहते हैं, जीरा या सौंफ जैसा एक दाना निकलता है। और अगर आपने वो बीज बना लिए तो वो बहुत आसानी से उगते हैं और आप एक के ढेर हज़ार बना सकते हैं। या आप घर में पौध उगाते हैं तो आप बीज ला के इसके बीज उगाएंगे तो जो मैंने पिछले साल उगाए थे, सो मेरा अपना एक्सपीरियंस है कि बड़े आसानी से उग जाते हैं। होता क्या है, कई बार जब छत पे इतनी सब्जियां, इतने पौधे लगाते हैं तो काम ज़्यादा बढ़ जाता है, तो मैं बीज नहीं रखती हूँ। मैं जाके नर्सरी से दो चार पौधे ले आती हूँ, तो उससे मेरा काम भी हल्का होता है और बगीचा भी रंग बिरंगा हो जाता है। तो मुझे पता है कि ये इस पौधे के बारे में आप सबको मालूम भी होगा और आपने लगाए भी होंगे। आपके क्या अनुभव हैं मेरी जानकारी के अलावा, क्या आप लोगों के पास भी कोई जानकारी है? अगर है तो मुझे ज़रूर बताइएगा, और कैसा लगा ये वीडियो ये भी कमेंट करके बताइएगा। हम सब एक दूसरे से ही सीखते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में फिर किसी नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।